आज COVID-19 स्वास्त संगधन के कर्मचारियों ने जेला कलेक्टर कारले में अपनी मांगू को लेकर आविदन दिया COVID-19 स्वास्त संगणन की अध्यक्ष संदीप शर्मा ने बताया कि कोड़नाम हमारी के चलते 2020 में COVID-19 स्वास्त संगणन की 130 कर्मचारीों की न्यूक्ति की गई थी जिस समय को नम हमारी चल रही थी हमारे संगठर की कर्मचारी द्वारा मरीजों की रात दिन सेवा करते करते खुद भी कुर्णा से संक्रवित हो गए लेकिन अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं अटे लेकिन स्वास्त भाग द्वारत समय समय पर हमें बाहर का रास्ता दिखाने लगता है आज भी हमारे 20 कर्मचारियों को अपनी सेवा से बहाल कर दिया अगर पुले वापस नहीं लेते हैं तो हम स्वास्त कर्मचारी हर्ताल करेंगे जिसके समस्त जवाबतारिय स्वास्त भाक की होगी अभी जिले में वारल फीवर डेंगू मलेगिया जुसी घातक बिमारिया चल रही है और लगातार चिकित्सकों की भी कमी है जिसको हम स्वास्त कर्मचारी पूरा करते हैं और मरीजों का भरबुर इलाज वर सेवा की जाती है लेकिन हमारे साथ समय समय पर ना इंसाफ ही होती है हमारे कर्मचारीों को वापस नहीं रखा तो स्वास्त संगठन के सभी कर्मचारी आने वाले दिनों में एक बड़ा आंदोलन करेंगे 2020 से 18 माह हो गए हैं लगात्तार कोविट 90 स्वास्त संगठन के 130 कर्मचारी निमत जिले में कारीरत थे जो जिनोंने अपनी जान हतेली पे लेकर अपने परिवार को संक्रमित करके स्वयम संक्रमित होके परिवार वालक की म्रत्यू तक हुई है कोरोना के दोरान लेकिन सरकार की हमने भोपाल में जाके धरना प्रदर्शन किया वहाँ पे सरकार ने हमें वारे उपर लाठी चार्ज किया 18 महीने में हर व्यक्ति ट्रेंड हो चुका है और निमत जिले में आप देखोगे चिकित्स को इस्टाफ और हर कर्मचारी की कमी है जिला चिकित साले में ट्रामा सेंटर बना हुआ है 400 पेशेंटों की केपिसिटी वाला जिसमें करीबन आपको 600 के करीबन इस्टाफ चाहिए और 130 इस्टाफ जो आपको कम पेशो में और ट्रेंड इस्टाफ मिला हुआ है उसको आप बार बार निकाल रहे हो विगत तीन माहा पेले 40 इस्टाफ कम कर दिया गया अभी आपने 30 इस्टाफ कम किया है इस तरह अगर आप ट्रेंड इस्टाफ को कम करते जाएंगे और आप कहेंगे कि हम स्वास्त व्यवस्ता हैं मजबूत कर रहे हैं प्रदेश की और जिले की तो यह विदायक संसद और ऑपने जो जिले के मंत्री हैं उनके लिए शर्म की बात एक स्वास्त व्यवस्ता है मजबूत कहां हो रहे हैं जहां पर आपका इस्टाफ काम कर रहा है अपनी जान पर हात हत्यली पर रख के वह अगर आप ट्रेंड करने के बाद उसको बाहर निकाल रहे हो तो आपका स्व वापिस बहाली के लिए यहां आये हैं सबको बाहल किया जाए और जो पहले भी निकाले उनको भी वापिस लिया जाए डेंगू और अस्पताल में अभी संक्रामक रोक बढ़ गया चार सो के करिबन मरीज अस्पताल में भड़ती है नर्सिंग श्टाफ की और डॉक्टरों की सबकी जरूरत है और वेक्सिनेशन का कारिया पूरे निमच जो शहरी एला का है यहां पर कोविट स्वास्ते संगठन के जो हमारे भाई लोग है यह लोग कर रहे हैं और लगबाग असी प्रतिशत अगर हमको बहाल नहीं किया तो मुख्यमंत्री का जब भी हमारा यहां दो हमारा की हमारे जो भी साथी को निकाला गया है उनको वापस लिया जाए और सवीदा में किया जाए क्योंकि अभी टीका करन चल रहा है हमसे हमें आट बजे बुला बुला कर इन लोगों ने छेचे बजे फ्री किया हैं यहां से डूटी से और हमसे जितना काम लिया है उतना और यौने मतलब हमको एक भी चुट्टी टीए संदे ना कोई संदे ना कोंशन कोई शुकर बैना चुट्ट या में हमसे काम रेगुलर करवाया है और जब हम कौविट में ऑस्पिटल में भी डूद्या करतेती हैं वीना वंघ्र किभी हम से काम करवाया तो हमारा तो यही सरकार से यही केना है मुक्गे मंत्री साप से और हमारे कलेकटर साब से यही केना हैं कि भही हमारे जितने भी स्टाफ को निकला गया है उनको फिर से लिया जाए ये आदेश कल जारी हुआ है और हमारे कमसे काम after 16 और 20 स्टाफ को निकला गया है. इस बात के लिए आए है हमारा जो स्टाफ है उनको हमको कोवीड में लिया गया था सन 2020 में. हमने डेठ सार रेगुलर काम किया है और हमको हमारा परसो आदेश आया है कि इनको सब को निकाला जा रहा है एक आदेश आया है कि सब को निकाला गया है दूसरा आदेश आया है कि बस इसमें 16 स्टाफ को रखा है तो हमारे 36 स्टाफ में से हमको 16 स्टाफ को रखा है हमारा सारा 20 स्टाफ निकल गया है उससे पहले कि निकाल दिया गया है हैं हम तो हम तो यही चाहते हैं कि हमारे सभी स्टाप को जुन को निकाला हैं उनको वापस लिया जाए और सविदा में अगर नहीं हमको वापस से नहीं लिया जाएगा तो हम धरना धरना परदेशन करेंगे और भुगरताल भी करेंगे नीमस सेधी प्रखताविया की यह रिपोर्ट